नमस्कार प्यारे बच्चों, Saint Mary Malankara high school में आप सभी का स्वागत है। मैं neetu vishwakarma। बच्चों, आज हम hindi sulabh bharati कक्षा पाँचवीं के दूसरी इकाई से पाठ क्रमांक ग्यारह veero ko pranam इस कविता का अध्ययन करने वाले हैं। इस कविता के कवि हैं रमेश दीक्षित। बच्चों, सैकड़ों सालों से गुलामी की जंजीरों में जकड़ा हुआ भारत सन उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ। यह आज़ादी लाखों लोगों के त्याग और बलिदान के कारण ही संभव हो पाई है। इन महान लोगों ने देश की आज़ादी के लिए अपना तन मन धन सब कुछ न्यौछावर कर दिया। अपने परिवार, घर द्वार, सुख दुख को भूलकर देश के इन महान वीरों ने, इन महान सपूतों ने अपने प्राणों की आहुति दी ताकि आने वाली पीढ़ी स्वतंत्र भारत में चैन की सांस ले सके। बच्चों, आज हम आज़ाद हैं, हमारा देश आज़ाद है तो सिर्फ और सिर्फ इन महान वीरों के कारण, जैसे भगत सिंह, वीर सावरकर, चंद्रशेखर आज़ाद, सुखदेव, राजगुरु, बाल गंगाधर तिलक, ऐसे महान वीरों के कारण आज हम आज़ादी भरा जीवन व्यतीत कर रहे हैं। बच्चों, प्रस्तुत कविता में कवि रमेश दीक्षित ने देश के वीरों के बारे में बताया है। उन्होंने इस कविता में देश और देशवासियों की खातिर जिन्होंने अपने प्राण निछावर किए हैं, ऐसे वीरों को वे नमन करते हैं। ऐसे शहीद वीरों को वे अपनी कविता के माध्यम से प्रणाम करते हैं। बच्चों, कविता का सरल अर्थ समझने से पहले हम कविता का स्वर वाचन करते हैं।
देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। यह ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमुना बहती, देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती। देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती। वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा, नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में, सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणपण की सीख में। सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणपण की सीख में। देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। तो चलिए बच्चों, अब हम कविता का अर्थ समझते हैं। कविता क्रमांक ग्यारह, veero ko pranam. देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। बच्चों, कण कण का अर्थ होता है पार्टिकल्स, यानी मिट्टी के छोटे छोटे अंश जो दिखाई भी नहीं देते। ठीक है, तो कवि यहाँ कहना चाहते हैं हमारे देश के ऐसे वीर हैं जिन्हें अपने देश की मिट्टी का कण कण अपनी प्राण से भी प्यारा है। प्राण यानी अपनी जान, यानी लाइफ से भी प्यारा है। अपनी लाइफ से भी ऐसे लोगों को अपने देश से प्यार है। ऐसे वीरों को हम सौ सौ बार प्रणाम करते हैं। प्रणाम का अर्थ होता है बच्चों नमस्कार करना, यानी नमन करना। कवि यहाँ कहते हैं जिन्हें देश की मिट्टी का कण कण अपने प्राणों से भी अधिक प्यारा है, यानी अपनी जान से भी अधिक प्यारा है, ऐसे वीरों को हम सौ सौ बार, अनेकों बार हम प्रणाम करते हैं, नमन करते हैं। आगे देखिए बच्चों, यह ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमुना बहती, देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती।
बच्चों, हमारा भारत देश ऐसी धरती पर बसा है जहाँ नदियों की भी पूजा होती है। जी हाँ बच्चों, कवि यहाँ कहना चाहते हैं कि ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमुना जैसी पवित्र नदियाँ बहती हैं। बच्चों, जमुना नदी को यमुना नदी भी कहते हैं। तो कवि यहाँ कहना चाहते हैं हम कितनी भाग्यशाली हैं कि हमारा जन्म ऐसी धरती पर हुआ है जहाँ पर नदियों को भी पूजा जाता है, नदियाँ भी पूजनीय हैं, लोगों की इन नदियों से आस्था जुड़ी हुई है। तो कवि बड़े गर्व से कहते हैं कि हम बड़े भाग्यशाली हैं कि हमने ऐसी धरती पर जन्म लिया जहाँ पर नदियों की पूजा की जाती है, जहाँ पर गंगा जमुना जैसी पवित्र नदियाँ बहती हैं। आगे कवि कहते हैं, देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती। धुन मतलब होता है बच्चों लगन, किसी काम में लगे रहना, हरदम यानी हमेशा। कवि यहाँ कहना चाहते हैं यहाँ के जो देशवासी हैं, यहाँ के जो लोग हैं, वह अपने देश पर मर मिटने के लिए हरदम तैयार रहते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। अगर अपने देश पर कोई मुसीबत आती है तो उसे लड़ने के लिए, उसकी सुरक्षा करने के लिए यहाँ के देशवासी अपनी प्राणों की आहुति देने से भी बाज नहीं आएंगे। तो कवि यहाँ कहते हैं कि हमारे देशवासी ऐसे हैं जो अपने देश पर मर मिटने के लिए हरदम तैयार रहते हैं। उनमें हमेशा धुन सी रहती है कि अपने देश के लिए वो क्या कर सके, किस तरह से अपने देश का नाम रोशन करें। अगली पंक्ति देखिए बच्चों, वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा, नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। वीरों के बलिदान से, बलिदान यानी कुर्बानी। जी हाँ बच्चों, आज हम आज़ाद हैं, आज़ादी भरा जीवन जी रहे हैं, तो सिर्फ उन वीरों के वजह से जिन्होंने इस देश को आज़ाद कराने के लिए अपनी कुर्बानी दी, अपनी प्राणों की आहुति दी, ताकि आने वाली पीढ़ी चैन से जी सके, चैन की सांस ले सके। आज उन्हीं की बदौलत हम सब आज़ाद हैं। चमका हिंद वतन का तारा, वतन यानी मातृभूमि। आज हमारी जो मातृभूमि है, हमारी जो धरती है, पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। वह एक तारे के समान चमक रही है, तो उन वीरों के कारण ही चमक रही है। कवि यहाँ कहते हैं, ऐसे वीरों को मैं नमस्कार करता हूँ। नमस्कार ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा, ऐसे वीरों को हंड्रेड टाइम्स हमारा नमस्कार, यानी हम उन्हें नमन करते हैं।
यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में, सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणार्पण की सीख में। जी हाँ बच्चों, यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में। आज़ादी यानी स्वतंत्रता, फ्रीडम। यह जो आज़ादी है, यह जो फ्रीडम है, ये हमें किसी से भीख में नहीं मिली है। भीख यानी किसी ने हमें इसे दान नहीं दिया है। यह आज़ादी हमने खुद अपने बलबूते पर पाई है। अपने लाखों वीर सपूतों को गंवाकर यह आज़ादी हमने प्राप्त की है। सीखा हम लोगों ने कुछ तो प्राणार्पण की सीख में। प्राणार्पण यानी प्राण देना, यानी कि अपने प्राणों की आहुति देकर यह आज़ादी हमारे वीरों ने पाई है। और हमने जो कुछ भी सीखा है वह कैसे सीखा है? अपने प्राणों का बलिदान करके ही सीखा है, यानी अपने प्राण गंवा कर इस आज़ादी को प्राप्त की है। कवि यहाँ कहना चाहते हैं, आज हमने जो कुछ भी सीखा है वह अपने वीरों के जो प्राण गए हैं उनके बलिदान के बाद ही हमें यह सीख मिली है कि आज़ादी हमने कितनी कष्ट और कितनी मेहनत से प्राप्त की है। आखिरी पंक्ति देखिए बच्चों। देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा, प्रणाम ऐसे वीरों को सौ सौ बार हमारा। कण कण यानी छोटा टुकड़ा, स्मॉल पीसेस। यहाँ कवि कहते हैं जिन्हें देश की मिट्टी का प्रत्येक कण अपने प्राण से भी अधिक प्यारा है, यानी अपनी जान से भी अधिक प्यारा है, अपनी जान की परवाह न करते हुए अपने देश के प्रत्येक कण से उसे प्यार है। ऐसे वीरों को हम सौ सौ बार प्रणाम करते हैं, यानी कि हम बार बार ऐसे वीरों को प्रणाम करते हैं, उन्हें नमन करते हैं। तो देखा बच्चों आपने veero ko pranam कविता के माध्यम से कवि रमेश दीक्षित ने हमें बहुत ही सुंदर और प्यारा संदेश दिया है। प्रस्तुत कविता में कवि ने देश के वीरों के बारे में बताया है। उन्होंने बताया है कि जिन्होंने देश की आज़ादी के लिए अपने प्राणों तक का बलिदान कर दिया, यानी देश को आज़ाद कराने के लिए ऐसे वीरों ने अपने प्राणों की आहुति दी। हमारे देश के इन वीरों के लिए इस देश की मिट्टी का कण कण भी प्राण से प्यारा है, यानी हमारे देश के ऐसे वीर हैं जिन्हें इस मिट्टी का कण कण यानी टुकड़ा भी अपने प्राण से प्यारा है, अपनी जान से प्यारा है। ऐसे ही वीरों के कारण हमारा देश तारे की तरह चमक रहा है और पूरे विश्व में हमारे देश का नाम रोशन हो रहा है।
यह आज़ादी हमें भीख में नहीं मिली है, यानी यह आज़ादी हमें किसी से भीख में नहीं मिली है, यह आज़ादी हमने अपने प्राण गंवा कर पाई है। कवि कहते हैं, देश और देशवासियों की खातिर जिन्होंने अपने प्राण न्यौछावर किए, ऐसे वीरों को हमारा सौ सौ बार प्रणाम। ऐसे वीरों को हम सौ सौ बार नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं। पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देश पर मर मिटने की हरदम डैश सी रहती। अब इसका उत्तर क्या आएगा? धुन सी। देश पर मर मिटने की हरदम धुन सी रहती। दूसरा है, वीरों के बलिदान से चमका हिंद डैश का तारा। अब इसका उत्तर क्या होगा बच्चों? वतन। वीरों के बलिदान से चमका हिंद वतन का तारा। तीसरा प्रश्न है, देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें डैश से प्यारा। अब इसमें क्या उत्तर होगा? प्राण। जी हाँ बच्चों, प्राण। देश की मिट्टी का कण कण है जिन्हें प्राण से प्यारा। उसी प्रकार चौथा प्रश्न है, यह डैश नहीं मिली है हमें किसी से भीख में। अब इसमें क्या उत्तर होगा? आज़ादी। यह आज़ादी नहीं मिली है हमें किसी से भीख में। अगला प्रश्न है, कृति पूर्ण कीजिए। पहला प्रश्न है, इस धरती पर ऐसी नदियाँ बहती हैं। ऐसी यानी प्रश्न कैसे बनता है? इस धरती पर कैसी नदियाँ बहती हैं? इस धरती पर ऐसी नदियाँ बहती हैं जैसे गंगा और जमुना। उसी प्रकार से दूसरा प्रश्न है, इस कविता के कवि का नाम यह है, यानी कि इस कविता के कवि का नाम क्या है? तो उत्तर क्या होगा? रमेश दीक्षित। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, निम्नलिखित पंक्तियों को क्रम से लगाकर लिखिए। अब बच्चों, प्रश्न का अर्थ ऐसा है कि नीचे कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं जो कि अपने सही क्रम में नहीं है, तो हमें उन पंक्तियों को पढ़कर सही क्रम में लगाना है। जैसे पहले हम प्रश्न देखते हैं, प्राणापण की सीख में जिन्हें प्राण से प्यारा, सीखा हम लोगों ने कुछ तो देश की मिट्टी का कण कण है। अब बच्चों, ये जो कविता की पंक्तियाँ दी हैं इसे हमें सही क्रम में लगाना है, तो इसका उत्तर हम इस प्रकार करेंगे। पहला होगा सीखा हम लोगों ने कुछ तो, दूसरा प्राणापण की सीख में, तीसरा देश की मिट्टी का कण कण है, चौथा, जिन्हें प्राण से प्यारा। तो बच्चों, इस प्रश्न का उत्तर हम इस प्रकार से लिखेंगे। अगला प्रश्न है, समानार्थी शब्द लिखिए। अब बच्चों, समानार्थी शब्द का अर्थ क्या होता है? समानार्थी शब्द यानी जिन शब्दों का अर्थ समान होता है, यानी एक जैसा होता है, उन्हें समानार्थी शब्द कहते हैं। जैसे सूर्य को रवि भी कहते हैं, ठीक है, चंद्रमा को चांद कहते हैं, पुस्तक को किताब कहते हैं, उसी प्रकार से। तो बच्चों, इस कविता में भी कुछ शब्द दिए हैं जिसका हम समानार्थी शब्द यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। तो पहला शब्द है प्रणाम। प्रणाम का समानार्थी शब्द नमन। दूसरा है वीर। वीर का समानार्थी शब्द बहादुर। उसी प्रकार तीसरा है धरती। धरती का समानार्थी शब्द भूमि। वतन। वतन का समानार्थी शब्द देश। उसी प्रकार से पांचवा है आज़ादी। आज़ादी का समानार्थी शब्द स्वतंत्रता। अगला प्रश्न है बच्चों, विरोधार्थी शब्द लिखिए। अब बच्चों, विरोधार्थी शब्द का अर्थ तो आप जानते ही हैं, यानी कि अपोजिट वर्ड, यानी किसी भी शब्द का उल्टा, यानी कि विरुद्ध शब्द, उसे विरुद्धार्थी शब्द कहते हैं। जैसे उजाला का अंधेरा, ठीक है। तो इस कविता में भी कुछ शब्द दिए गए हैं जिसका अपोजिट वर्ड यानी विरोधी शब्द हम यहाँ पर देखते हैं। तो पहला है देश। अब देश का विरोधार्थी शब्द क्या होगा, उल्टा क्या होगा, विदेश। उसी प्रकार से दूसरा है वीर। वीर का विरोधार्थी शब्द कायर। तीसरा है आज़ादी। आज़ादी का गुलामी। चौथा है भीख। भीख का विरोधार्थी शब्द दान। आशा है बच्चों, veero ko pranam यह कविता आपको अच्छे से समझ आई होगी। धन्यवाद।